Hello everyone, welcome back to my channel. तो आप सब कैसे हैं? उम्मीद है सब बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं 12 से 15 साल तक के बच्चे के लिए ना सूट की कटिंग और stitching कैसे करें। सूट या कमीज़ कुर्ती जो आप बोलते हैं वो हम नॉर्मली कैसे कर सकते हैं। तो बहुत ही इजी स्टेप्स में बताने वाली हूँ, आप देखकर समझ जाएंगे। और इससे पहले मैंने जो बच्चों की जो बाकी और जो सूट की कटिंग और stitching बताई थी, बहुत लोगों ने पसंद करा, तो वो और मेजरमेंट्स के पूछ रहे थे कि बताइए इसको भी हम कैसे बनाएं। तो मैंने ये वीडियो भी रिकॉर्ड कर ली है और छोटी सी वीडियो, ज़्यादा लंबी नहीं है। तो मैंने एक ये स्लीव्स के लिए फैब्रिक रखा हुआ है मैंने, और ये फैब्रिक जो रखा है वो गले का हम कटिंग वगैरह करेंगे तो उसमें लगाने के लिए, ये मेन सूट के लिए रखा हुआ है। तो बच्चे पे डिपेंड करता है, अगर बच्चा हेल्दी है तो ढाई मीटर तक कपड़ा लग जाएगा। और यहाँ पर जो मैं बना रही हूँ पूरा दो मीटर के अंदर बना रही हूँ, तो जितना बच्चा हेल्दी होगा उसके अकॉर्डिंग फैब्रिक थोड़ा ज़्यादा लग जाएगा।
चलिए बिना देर
तो दो करते वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फैब्रिक मैंने डबल फोल्ड लिया हुआ है। तो यहाँ पे सीधा वाला पल्ला जो है ना ऊपर की साइड है, तो उसे हम अंदर की साइड कर लेंगे। जो उल्टा वाला पल्ला है ना वो हमें बाहर की साइड रखना है और सीधा वाला पल्ला अंदर की साइड रखना है। और इस तरीके से फोल्ड कर लेने के बाद ये तो हो गया डबल फोल्ड। हमें इसका चाहिए फोर फोल्ड। फैब्रिक को अच्छे से सेट कर लेना है, फोर फोल्ड कर लेना है। ये डबल फोल्ड हो जाने के बाद एक बार और हम फोल्ड कर लेंगे। अगर आपका कपड़ा ना प्लेन है तो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से उल्टे साइड से फोल्ड करके रख लें। अगर कपड़ा आपका ना इस तरीके से प्रिंटेड है तो आपको इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है कि इसमें अगर फूल वगैरह या कोई प्रिंट बना हुआ है तो वो ऊपर की साइड रहे। जैसे कि इसमें फ्लावर्स बने हुए हैं तो उसका मुंह जो होना चाहिए ऊपर की साइड होना चाहिए। तो इस तरीके से हमने कर लिया। उसके बाद मैं इसे एक बार और फोल्ड कर लेती हूँ। प्रिंट ऊपर की साइड है तो फोर फोल्ड कर लेंगे, दो फोल्ड तो है ही है, ऐसे हमने फोल्ड कर लेना है। तो अब इसमें क्या है, फ्रंट और बैक हमारा दोनों साथ में निकलेगा। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है, छोटी सी है, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप नहीं करना है, तभी आपको एक एक स्टेप समझ में आएंगे। आर्मोल, नेक, शोल्डर वगैरह मेजरमेंट किस तरीके से लेना है, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। तो हमने फोर फोल्ड कर लिया। फोर फोल्ड कर लेने के बाद अब हम देख लेते हैं अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कैसे निशान लगाना है। ये देखिए, दो खुले हैं, दो बंद फैब्रिक है। इस सूट की जो लेंथ है कम से कम इकतालीस इंच के करीब पूरा रखा हुआ है। सिलने के बाद चालीस से उनतालीस इंच के करीब रेडी हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पे शोल्डर का निशान, बाकी सारे निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले हमें निशान लगाना है यहाँ पर आर्मोल के लिए। आर्मोल और चेस्ट का जहाँ पे निशान लगाएंगे तो मैं यहाँ पे सात इंच पे निशान लगा रही हूँ। अगर बच्चा ना दस या बारह साल तक का या कम हेल्दी है तो आप छः इंच पर ही निशान लगाएं आर्मोल का। फिर यहाँ पे कमर का निशान लगा रही हूँ तेरह इंच पे। आप चौदह इंच तक इसको रख सकते हैं, चौदह इंच तक इसका निशान लगा सकते हैं। तेरह इंच पे निशान लगा दिया मैंने।
उसके बाद हिप का निशान यहाँ पे मैं बीस इंच पे लगा रही हूँ। इस अगर आपको चाक नीचे रखना है तो इक्कीस इंच भी लगा सकते हैं और चाक अगर आपको थोड़ा ऊपर रखना है तो अठारह इंच भी लगा सकते हैं। तो ये तीनों निशान हमने लगा लिए। उसके बाद मैं शोल्डर का निशान लगाऊँगी। शोल्डर हमारा तेरह इंच था, जिसका आधा हमने साढ़े छः इंच निशान लगा दिया। नीचे भी मैं साढ़े छः इंच सिक्स पॉइंट फाइव पे निशान लगा दूँगी। तो ऐसे अब इन लाइंस को हम मिला लेंगे और चेस्ट का निशान लगाने के लिए ना हमें क्या करना है, जो भी आपका चेस्ट मेजरमेंट हो ना उसमें एक से डेढ़ इंच आप लूजिंग ऐड करेंगे। मतलब जिस हिसाब से आपको लूज चाहिए या टाइट चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप ऐड करेंगे लूजिंग और उसके बाद उसका चौथाई लेंगे। तो यहाँ पे चौंतीस का चौथाई जो हो गया वो साढ़े आठ इंच हो गया। साढ़े आठ इंच में मैंने निशान लगा दिया है। फिर यहाँ से एक इंच इस तरीके से ऊपर निशान लगाएँगे हम और यहीं से आर्मोल का हम शेप देंगे राउंड करते हुए। देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से दिखा देती हूँ मैं आपको ऐसे। तो ये हो गया राउंड शेप, तो ईजीली लग जाता है। आप एक इंच ऊपर साइड करते हुए पूरा निशान लगा दें। ऐसे शेप दे दिया है। उसके बाद अब हम यहाँ पे कमर का निशान लगाएंगे। तो सात इंच पे निशान लगा रही हूँ। कमर अट्ठाईस इंच था लूजिंग ऐड करने पे, तो अट्ठाईस का चौथाई हमने सात इंच पे निशान लगा दिया। हम हिप मेजरमेंट का निशान लगाएंगे तो वो चौंतीस इंच था हिप मेजरमेंट लूजिंग ऐड करने पे। आपको याद रहे सब कुछ मैं एक से डेढ़ इंच लूजिंग ऐड करके तभी निशान लगा रही, तो उसका चौथाई जो हो गया चौंतीस का साढ़े आठ इंच हो गया, तो साढ़े आठ इंच पे निशान लगा दूँगी। बहुत लोगों को हिप के पास थोड़ा लूजिंग चाहिए होता है तो हाफ़ इंच आप एक्स्ट्रा निशान लगा सकते हैं। जैसे कि साढ़े आठ इंच था तो आप यहाँ पर नौ इंच निशान लगा सकते हैं। फिर शोल्डर हाफ़ इंच हमने डाउन कर दिया है, यहाँ से देख सकते हैं आप इस तरीके से शोल्डर डाउन कर दिया। और अब हमने चेस्ट, वेस्ट और हिप का जो लाइन जो हमने निशान लगाया था इनको हम मिला लेंगे इस तरीके से शेप देते हुए, हल्का हल्का राउंड शेप में घुमाते, बिल्कुल सीधा सीधा नहीं मिला देना। तो इस तरीके से हमने मिला दिया है। और उसके बाद नीचे हम बॉटम का निशान लगाएंगे। तो बॉटम जो भी आपका हिप मेजरमेंट रहेगा ना उससे आपको एक से आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है। तो यहाँ पे हमने ऊपर साढ़े आठ इंच रखा था हिप मेजरमेंट, यहाँ नीचे मैं नौ इंच मार्क कर रही हूँ हिप बॉटम। तो जो भी आप हिप मेजरमेंट रखेंगे ना उसका हाफ इंच ज़्यादा रखना है नीचे बॉटम, दामन आपको आधा इंच ज़्यादा रखना है। तो इस तरीके से मिला लिया है हमने। ऐसे मिला लेने के बाद अब मार्जिन का निशान लगाना है। मार्जिन आप इसमें एक से डेढ़ इंच रख सकते हैं। तो नीचे मैं एक इंच मार्जिन रख रही हूँ। टोटल सूट की लंबाई इकतालीस इंच है, जिसमें से एक इंच मार्जिन चला गया नीचे तो फोल्ड होकर चालीस इंच आएगा और ऊपर से हाफ इंच सिलाई में भी जाएगा, तो thirty nine point five inch पूरा लेंथ सूट का तैयार हो जाएगा। तो जितना आपको लेंथ रखना है सूट का उसके अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं। तो नीचे एक इंच मार्जिन रख दिया, ऐसे ही बाकियों में भी हम एक इंच मार्जिन पूरे में निशान लगा ले रहे हैं इस तरह से। डेढ़ इंच तक आप मार्जिन रख सकते हैं।
इस तरह। तो नीचे दामन के पास भी हम एक इंच का निशान लगा देंगे, ऊपर तो हमने निशान लगा के मिला दिया, इसको भी मिला लेंगे हम। एंड गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में आप कुछ भी पूछ सकते हैं अगर आपको डाउट हो तो। मतलब कुछ भी डाउट है या कुछ समझ में नहीं आया है या आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो अच्छी लगी तो उसके बारे में भी बता दीजिएगा। तो मतलब जो भी हो आप कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं, बेझिझक मैं आंसर ज़रूर करती हूँ, सारी कमेंट्स की रिप्लाई करती हूँ मैं। अब यहाँ पे हम निशान लगाएंगे फ्रंट आर्म होल के लिए, तो अंदर की साइड से हम एक इंच पे निशान लगा रहे हैं। ये देखिए ऐसे मिला लेंगे इसको तो ये फ्रंट आर्म होल रेडी हो जाएगा। अंदर की साइड एक इंच निशान लगाना है इस तरह से, ये देखिए, और ऐसे मिला लेना है। ये हो गया हमारा फ्रंट आर्म होल का शेप। जो हमने 6.5 की सीधी लाइन खींची थी ना, उसी लाइन से एक इंच अंदर की साइड हमने एक और लाइन खींची है और उसको मिला के ऐसे शेप दे दिया। अब यहाँ पे तीन इंच चौड़ाई लेंगे नेक की, गहराई हमें ऐसे तिरछा रख के लेना होता है, चार इंच पे निशान लगाएंगे। बैक के लिए लगा रही हूँ मैं, फ्रंट के लिए यहाँ पे मैं सिक्स इंच पे निशान लगा रही हूँ फ्रंट नेक। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप नेक की गहराई कितनी रखना चाह रहे हैं, पर जब भी नेक की गहराई का निशान लगाएंगे आप इस तरीके से तिरछा रखते हुए लगाना है। अब इन लाइंस को मिला लेंगे इस तरह से। ये जो फ्रंट के लिए निशान लगाया, बैक के लिए, दोनों के लिए ही लगाया हमने, तो ऐसे मिला लेंगे। तो ये बैक का हो गया, राउंड सिंपल राउंड शेप दे रही हूँ ताकि आपको ना पूरा stitching भी इसमें अच्छे से समझा दूँ। और वैसे आपको नेक की कोई डिज़ाइनिंग वगैरह देनी हो ना तो मैंने बहुत ही इजी तरीके से, अगर आपके पास बुकरम है नहीं है, मैंने इजी तरीके से बता रखा है, तो आप मेरे शॉर्ट्स वीडियो में भी और वैसे नॉर्मल वीडियोज़ में भी जाके देख सकते हैं। तो तिरछा रख कर ही निशान लगाना है नेक का, कभी भी सीधा रख के निशान नहीं लगाना। तो पहले हमें क्या करना है, बैक की कटिंग करनी है। तो मैं पहले बैक इसमें नेक की कटिंग कर रही हूँ। शोल्डर हाफ इंच डाउन करा था तो बिल्कुल वैसे ही निशान से मिलाते हुए हमने कटिंग कर लेनी है। फिर यहाँ पे आर्मोल ही कटिंग करनी है। आर्मोल ही कटिंग करते समय भी हमें पहले बैक आर्मोल कटिंग करना है। तो जब भी फ्रंट और बैक आप सूट एक साथ रख के कटिंग करते हो ना पल्ला, तो आपको सबसे पहले बैक की कटिंग करनी होती है। तो बैक कटिंग करके आप अलग कर लें एंड then उसके बाद आपको फ्रंट की कटिंग करनी होती है। ये देखिए इस तरह से जो भी हमने निशान लगाया, मार्जिन ऐड कर लिया है हमने, तो बिल्कुल निशान पे ही हमने कटिंग कर लेना है इस तरह से। ये हो गई कटिंग इसकी। तो उम्मीद है आपको कुछ समझ में आ गया होगा। बहुत ही इजी मेथड में बताया है, सारे फॉर्मूले मैं स्क्रीन पे मेंशन करती जा रही हूँ। ये देखिए हिप राउंड जहाँ पे हमारा चाक फोल्ड होगा ना, वहाँ पर एक कट का निशान लगा दिया। इससे क्या होगा ना, एक साइड आपका चाक ऊपर नहीं होगा, एक नीचे नहीं होगा। बहुत लोगों का हो जाता है। अगर आप इससे कट लगा देंगे तो बिल्कुल परफेक्ट दोनों साइड आपका चाक एक बराबर निकलेगा और आपको सिलने में भी आसानी होगी। सबसे बड़ी बात तो ये कि आपको चाक यहीं से बनाना है, ध्यान रहेगा। तो एक पल्ला मैंने अंदर वाला अलग कर लिया तो वो बैक हो जाएगा और ये जो हमने रख लिया इसको दोबारा मैंने फोल्ड कर लिया, फ्रंट में आ जाएगा। इसमें हम फ्रंट नेक की कटिंग कर लेंगे इस तरह से।
अब फ्रंट आर्मोल की भी कटिंग कर लेंगे। अच्छे सेट करके रखना, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करना कि कपड़ा बराबर हो नहीं और आपने कटिंग कर दिया। तो ये हो गया हमारा फ्रंट आर्मोल। उसके बाद हम आर्मोल की जो टोटल लेंथ है ना वो नाप लेते हैं कितनी है, उसी के अकॉर्डिंग हम स्लीव्स की भी कटिंग करेंगे, ठीक है। तो नेक रेडी हो गया, आर्मोल रेडी हो गया। अब इसकी हम लेंथ नाप लेते हैं कितनी है। तो इस तरीके से रखते हुए पूरा घुमाते हुए ऊपर से देखिए हाफ इंच सिलाई में चला जाएगा, तो टोटल मान लीजिए यहाँ पे दस इंच आ रहा है तो नौ इंच भी रेडी होगा ना स्लीव्स की पूरा गोलाई काटने के बाद, तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सिलाई हो जाने के बाद आर्मोल का लेंथ खुद ही थोड़ा छोटा हो जाता है। तो सीधा वाला पल्ला दोनों कपड़े का जो स्लीव्स हम जिसमें बनाएंगे अंदर रख लिया मैंने, और उल्टे वाले पल्ले दोनों बाहर की साइड रख लिए। इस तरीके से फोल्ड करके रख लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा या जो बराबर नहीं है उसको मैं पहले कट करके अलग कर दूँगी। ये देखिए इस तरीके से है, देख रहे हैं आप, दोनों सीधा पल्ला अंदर की साइड है और बाहर की साइड उल्टा वाला पल्ला है। यहाँ पर निशान लगा ले रही हूँ, यहाँ से कपड़ा बराबर नहीं है। अगर आपका कपड़ा आपका कपड़ा अगर बराबर है ना तो कोई दिक्कत नहीं है, काटने की ज़रूरत नहीं है। अब उसके बाद यहाँ पे लेंथ का निशान लगा रही हूँ। मुझे सोलह इंच स्लीव्स की लेंथ चाहिए। स्लीव्स की लेंथ मैं यहाँ पे अठारह इंच ले रही हूँ, सोलह इंच रेडी हो जाएगा, दो इंच मार्जिन के लिए। यहाँ पे हमने लंबाई का निशान लगा दिया है, साढ़े सात इंच है। और फिर हम यहाँ से चौड़ाई का निशान लगाएंगे, तीन इंच पे निशान लगाऊंगी। नॉर्मली मैं क्या करती हूँ, देखिए तीन इंच पे निशान लगा लेने के बाद ना डायरेक्टली मैं ना इसे राउंड शेप देते हुए मिला लेती हूँ इस तरह से। बट यहाँ पे मैं आपको समझाने के लिए ना बता दे रही हूँ किस तरीके से करते हैं। सिंपली आप जो तीन इंच पे हमने निशान लगाया ना वहाँ से एक स्ट्रेट सीधी लाइन मिला लेना है। फिर इसके बाद इसको नापना ऐसे रखते हुए, जैसे कि आठ इंच आ रहा है तो उस बीच में चार इंच पे निशान लगा दूँगी। फिर एक राउंड शेप सिंपली बस ऐसे सिंपल राउंड शेप देना है। उसके बाद जब हमने मिड में निशान लगाया ना तो वैसे शेप देते हुए एक आधा अंदर और आधा बाहर की साइड पे ऐसे शेप देना है। ये देखिए ऐसे घुमाते हुए हल्का सा एस शेप। तो ये फ्रंट आर्मोल के लिए हो गया, स्लीव का फ्रंट आर्मोल में जाएगा ये। अब नीचे बॉटम का निशान लगाऊंगी तो मैं छः इंच पे निशान लगा रही हूँ। पाँच इंच हमारा रेडी स्लीव आ जाएगा, एक इंच मार्जिन के लिए है। तो मार्जिन ऐड करते हमने निशान लगा दिया, ये मिला लेंगे हम इसको। अब स्लीव्स का बॉटम जैसे कि मैंने आपको बताया नीचे से फोल्ड होगा एक इंच, तो उसको भी हम मिला लेंगे कितना बॉटम फोल्ड होना है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। सिंपली पहले जो हमने राउंड शेप दिया था उसको कटिंग करेंगे ऐसे, ये हो गया। उसके बाद ऊपर के दो पल्ले उठाएंगे, देखिए दो पल्ले हैं उठा लेंगे। जो हमने एस शेप बनाया था ये देखिए ऐसे इस तरह से इसको कटिंग कर लेंगे। तो ये हो गया हमारा फ्रंट स्लीव। मिड में कट लगा देंगे। तो मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए इस तरीके से फ्रंट में जाएगा। तो उम्मीद है आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। और जो इसका आर्मोल का जो टोटल जो राउंड करने पे ना नौ इंच रेडी आ रहा है। और जब मैं स्लीव्स ज्वाइन करूँगी तो भी मैं आपको दिखा दूँगी, आर्मोल में बिल्कुल छोटा नहीं होगा। ये देखिए तिरछी पट्टी मैंने कटिंग कर लिया, ऐसे तिरछी रखते हुए हमें कटिंग करनी होती है कपड़े को। इसको आड़ी पट्टी बोलते हैं, सीधा सीधा नहीं काटते, तिरछा काटते हैं। उसे गले में इस तरीके से लगाते हुए सिल लेना है, दोनों में सिल लिया है मैंने। उसके बाद ना छोटे छोटे कट्स लगा देने हैं।
इससे क्या होता है, फोल्ड करने में आसानी होती है और फोल्ड करके इसको सिल लेना है इस तरह से। सिल सिल लेने के बाद हमें क्या करना है, इनके देखिए, ये मैंने सिल लेने के बाद इस तरीके से दिख रहा है, बैक वाला सिल दिया है मैंने। और ऐसे ही अब रख के ना इन दोनों के शोल्डर्स को जॉइन कर लेना। पहले नेक सिल लेंगे, उसके बाद जॉइन कर लेंगे। देखिए जॉइन करने के बाद कुछ इस तरीके से अब स्लीव्स को जॉइन करना है हमें। स्लीव्स में जो हमने फ्रंट के लिए कटिंग करा उसको फ्रंट वाले पल्ले में रखना है, जो हल्का सा डीप हमने कटिंग करा हुआ था। ये देखिए ऐसे मिलाते हुए मिड में हमने कट लगाया था इसीलिए ताकि पता चल जाए आधा इतना इधर आएगा, आधा उतना उधर आएगा। तो इसको सिल लेंगे, बॉटम फोल्ड कर लेंगे हम, ऐसे ही रेडी कर लेंगे। दोनों साइड मैंने रेडी कर लिया। रेडी करके फोल्ड करके मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए एक इंच का आपको याद होगा हमने मार्जिन का निशान लगाया, तो चाक जहाँ तक हमने निशान लगाया ना, एक इंच का मार्जिन देते हुए पूरा ये सिल लेंगे। इतना सिल लेने के बाद देखिए इस तरीके से रेडी हो गया है। अब रह गया चाक फोल्ड कैसे करते हैं, तो मैं आपको दिखा देती हूँ सेपरेटली वीडियो में। हाँ, तीनों साइड मैंने एक एक इंच के मार्जिन में इस तरीके से निशान लगा लिया और नीचे का बॉटम पहले हम फोल्ड करके सिंपली से सिलते हुए सिल लेंगे। अब अब मैं आपको इसका चाक कैसे फोल्ड होगा वो दिखा देती हूँ। नीचे का बॉटम मैंने सिल लिया, अब किनारी फोल्ड करना बताती हूँ। ऐसे फोल्ड कर लेना है इस तरीके से रखते हुए, सीधा जैसे हम नॉर्मली सिलते हैं, सिलते हुए लेते हुए आना है इस तरह से। और निशान लगा हुआ रहता है तो इजीली आप फोल्ड कर पाते हैं। ये देखिए यहाँ पे आ गया इस पल्ले पे चाक के साइड में, तो यहाँ पर भी ऐसे सिल लेना है सिंपली और यहाँ पे रुक जाना है। अब यहाँ से हमें इसको घुमा लेना है और ऐसे दूसरी साइड भी फोल्ड कर लेना है और एक दो बार सिलाई चला के इसको पक्का कर लेंगे और ऐसे फिर इधर की साइड घुमा लेना। तो इतना ही है, चाक इजीली फोल्ड हो गया। अब सिंपली हमें क्या करना है, नीचे की साइड फोल्ड करते हुए आ जाना है। नीचे का बॉटम हमने सामने वाला वो तो फोल्ड कर ही रखा है, किनारी मैंने आपको फोल्ड करना बता ही दिया। इससे पहले भी मैंने बहुत सारी वीडियोज़ में बताया हुआ था, तो उसमें भी आप चेक कर सकते हैं और इसमें तो मैंने बता ही दिया है आपको। तो स्लीव्स जॉइन हो गया, चाक फोल्ड हो गया है। ये देखिए चाक फोल्ड कर लेने पे ऐसा नज़र आएगा, ये हो गया। तो बहुत ही इजी तरीके से आप कुर्ती की कटिंग और stitching सीख चुके होंगे। छोटे बच्चे 12 से 15 साल के बच्चों का कैसे सिल सकते तो वो सूट की कटिंग और stitching भी मैंने अपलोड करा हुआ है छोटे बच्चों के, पाँच छः साल के, एक दो साल के जितने भी वो सारे अपलोड करें, तो उनको भी आप चेक कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much. और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you.